banka जिला के Belhar थाना क्षेत्र के धरती थान गांव में एक महिला तथा उसके दो वर्षीय बच्ची की ससुराल वालों ने घर में ही मिट्टी का तेल छींट कर आग लगा दिया। इससे मां एवं बच्चे दोनों बुरी तरह जख्मी हो गए। घटना की सूचना मिलने के बाद पीड़ित महिला के मायके से आए परिजनों ने उठाकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र Belhar में इलाज के लिए भर्ती कराया, जहां डॉक्टर ने गंभीर स्थिति देखते हुए भागलपुर के मायागंज रेफर कर दिया। हालांकि भागलपुर मायागंज में दोनों के इलाज के क्रम में मृत्यु हो गई, जिसके बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मृतक महिला 22 वर्षीय निखत परवीन का 8 वर्ष पूर्व धरती थान गांव में फैजुल अंसारी से विवाह हुआ था, जिसमें उसे एक 5 वर्षीय पुत्र एवं 2 वर्षीय पुत्री थी। वहीं इस संबंध में मृतक महिला के मां जुबेदा खातून एवं पिता मोहम्मद समीम अंसारी ने बताया कि शादी के बाद से ही मेरी पुत्री को ससुराल वाले द्वारा हमेशा दहेज एवं देखने में सुंदर नहीं होने की बात को लेकर मारपीट एवं प्रताड़ित करते रहते थे, जिसके कारण दोनों परिवार एवं सगे संबंधियों के साथ अनेक बार पंचायती तथा समझौता भी हुई थी। जब जब पंचायती समझौता होता था उसके कुछ दिन तक ठीक ठाक रहता था, लेकिन पुनः मेरी पुत्री के साथ उसके पति, ससुर, सास, भैंसुर, गोतनी आदि के द्वारा मारपीट एवं बुरी तरह जख्मी कर दिया जाता था। इसको लेकर banka महिला थाना में अभी भी एक केस चल रहा है। मारपीट की घटना को लेकर कल रात में मेरी पुत्री हम लोगों को फोन पर बताई थी, लेकिन सुबह करीब 3-4 बजे हम लोगों को फोन से सूचना मिली कि मेरी पुत्री को उसने रूम में ही पलंग पर सोई हुई अवस्था में हाथ बांधकर किरासन तेल छिड़क कर जला दिया। इसके बाद हम लोग आए और उसे घर से निकाल कर इलाज के लिए अस्पताल लाए। हालांकि दोनों की मृत्यु के बाद पुलिस ने उसके पति को गिरफ्तार कर लिया है। इस संदर्भ में थाना प्रभारी विनोद कुमार ने बताया कि दहेज को लेकर घटना को अंजाम दिया गया है, प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई की जाएगी। banka जिला के katoriya थाना क्षेत्र अंतर्गत आरपत्थर जंगल में सोमवार के दिन अज्ञात अधेड़ महिला और एक पुरुष का शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई। शव मिलने की सूचना पर आसपास के ग्रामीणों की भीड़ जंगल की ओर उमड़ पड़ी, लेकिन शव का शिनाख्त नहीं हो पाया। ग्रामीणों ने इसकी सूचना katoriya थाना में दी। सूचना मिलते ही katoriya पुलिस आर पत्थर जंगल पहुंचकर शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए banka भेजते हुए मामले की जांच में जुट गई। प्रथम दृष्टया दोनों की पहचान नहीं हो पाई, न ही उनकी मौत के कारणों का पता चल पाया। पड़ताल के बाद पुलिस ने बताया कि दोनों की पहचान हो गई है। पुलिस के अनुसार मृतकों की पहचान katoriya थाना में पदस्थापित चौकीदार राजेंद्र यादव के भाई सालीग्राम यादव एवं भाभी गुंजनी देवी के रूप में की गई है। वे katoriya थाना क्षेत्र के सुपहा गांव के रहने वाले थे। जांच पड़ताल में पुलिस को जो जानकारी हासिल हुई उसके मुताबिक दोनों शनिवार की दोपहर घर से निकले थे, लेकिन वापस नहीं लौटे। घर वालों के मुताबिक उनकी खोजबीन की काफी कोशिश की गई, लेकिन कोई पता नहीं चला। अंततः सोमवार की सवेरे आर पत्थर के समीप तेलिया मारन जंगल में उनकी लाशें देखी गई। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। इन मौतों के कारणों को लेकर पुलिस अब तक कोई निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाई है। वन विभाग के जमीन पर लगाए गए पेड़ को उखाड़ने के मामले में एक आरोपी लूरी टांड निवासी बालकृष्ण यादव को गिरफ्तार करने के कुछ देर बाद 200 से अधिक संख्या में बरनिया पंचायत के महिला पुरुष ने कई घंटे तक थाने का घेराव करते हुए Chandan देवघर पक्की सड़क को भी जाम कर दिया। मामले के संबंध में थानाध्यक्ष श्रवण कुमार ने बताया कि करीब एक माह पूर्व बिरनिया पंचायत के खेरगढ़ा गांव में वन विभाग की जमीन से वन विभाग द्वारा लगाए गए 1200 पेड़ को उखाड़ दिया गया था। इसके बाद वन विभाग के द्वारा लोगों पर केस दर्ज किया गया था। उसी मुकदमे में लूरी टांड निवासी बालकृष्ण यादव को पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया है। उसकी गिरफ्तारी की सूचना मिलते ही अगल बगल के करीब आठ गांव के 200 से अधिक महिला, पुरुष और बच्चे आदिवासी सहित ढोल नगाड़ा, तीर धनुष सहित अन्य हथियारों के साथ थाना के आगे गेट पर जमा हो गए और बालकृष्ण यादव को छोड़ने की मांग करने लगे, जबकि बालकृष्ण यादव को उन लोगों ने थाना पहुंचने के पहले ही banka भेज दिया था। लगातार समझाने के बाद भी वे लोग सभी थाना के सामने गेट पर बैठ गए, जिसमें Chandan देवघर पक्की सड़क पूरी तरह जाम हो गया। करीब तीन घंटे तक जाम को नहीं हटाया जा सका, जिससे दोनों ओर बड़ी संख्या में गाड़ियां खड़ी हो गई। बाद में katoriya, आनंदपुर और सुइया के थाना के पदाधिकारियों और पुलिस बल के आने के बाद जाम को हटाया गया।
सिविल ड्रेस में सबके बालकृष्ण यादव के पकड़ के ले आना आज ले आया पकड़ के।
हाँ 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 सिविल हाँ आज पकड़ के लाया है।
क्या किस एवज में ले आया?
बोला कि आपको ऊपर एफ आई आर हुआ है वन विभाग से।
हाँ।
एफ आई आर तो हुआ कि हम जानते हैं एफ आई आर हुआ है, लेकिन हम लोग को बिना नोटिस से, बिना कागज़ से ज़बरदस्ती उठा के ले आया।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सतन पूजा है, मौजा गरबोडी, टोला छबेला।
और उसी के एवज में आप लोग यहाँ जुलूसबाजी में आए।
जी हाँ, हम लोग बिना हमको नोटिस चाहिए, वारंट चाहिए।
हाँ।
और गाज हम लोग कुछ
मैंने बिना नोटिस का ले आया, इसलिए आप लोग यहाँ रोड जाम कर दिए, Chandan थाना का घेराव किए, है ना?
जी हाँ। जी हाँ।
banka जिला के panjwara थाना में मारपीट की शिकायत करने पहुंचे एक व्यक्ति को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। बताया जाता है कि थाना क्षेत्र के भदडिया गांव में अंकन लैया पिता स्वर्गीय बबलू लैया एवं अमित लैया पिता पलटन लैया के बीच किसी बात को लेकर मारपीट हो गई। घटना को लेकर अमित लैया का पिता पलटन लैया शराब के नशे में धुत होकर मामले की शिकायत करने panjwara थाना पहुंच गया, जहां पुलिस ने उसे नशे की हालत में देखते हुए उसे हिरासत में लेते हुए जांच के लिए panjwara अस्पताल भेज दिया, जहां चिकित्सकों द्वारा उसे शराब के नशे में होने की पुष्टि किए जाने के बाद गिरफ्तार कर लिया। उक्त व्यक्ति को सोमवार को पुलिस अभिरक्षा में banka जेल भेज दिया गया। banka जिला के Rajoun प्रखंड के खैरा ग्राम निवासी डॉक्टर प्रताप नारायण सिंह के पुत्र भवानी शंकर, रवि शंकर एवं प्रेम शंकर ने अपने Rajoun भागलपुर मुख्य सड़क मार्ग के किनारे स्थित अपने तेरह बीघा कृषि योग्य भूमि में सहायक निदेशक उद्यान विभाग डॉक्टर अमृता कुमारी, प्रखंड उद्यान पदाधिकारी सूरज कुमार, प्रखंड तकनीकी प्रबंधक सह कृषि वैज्ञानिक राजीव प्रसाद सिंह की मौजूदगी में लेमन ग्रास का पौधा लगाया है। इस मौके पर किसान सलाहकार श्याम किशोर एवं शशि भूषण पांडे आदि मुख्य रूप से उपस्थित थे। प्रखंड तकनीकी प्रबंधक ने बताया कि लेमन ग्रास की खेती को बढ़ावा देने के लिए पाठशाला का भी आयोजन किया जा रहा है। पाठशाला के क्रम में मशरूम की खेती करने के लिए 25 किसानों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। प्रखंड उद्यान पदाधिकारी ने बताया कि इस प्रखंड में कुल 10 एकड़ जमीन पर लेमन ग्रास की खेती करवाई जा रही है। बामदेव गांव के रमेश प्रताप सिंह के खेत में लेमन ग्रास की खेती को लेकर जमीन को तैयार करवाया जा रहा है। लेमन ग्रास का प्लांट किसानों को Barahat प्रखंड के खरड़ा से उपलब्ध कराई जा रही है। किसानों को सरकार द्वारा अनुदान के रूप में प्रति एकड़ आठ हजार रुपये की सब्सिडी भी दी जाएगी। एक एकड़ जमीन में लेमन ग्रास का करीब बीस हजार पीस प्लांट लगता है। किसानों को लेमन ग्रास की खेती करने में प्रति एकड़ करीब पचास हजार की लागत पड़ जाती है और एक एकड़ में अच्छी फसल होने पर एक फसल से सौ लीटर अर्क निकल जाता है। लेमन ग्रास के तेल का मार्केट में भी बारह सौ लीटर से अधिक कीमत मिल जाती है। लेमन ग्रास का फसल तैयार होने पर किसानों को मार्केटिंग की भी व्यवस्था उपलब्ध करा दी जाती है।
banka जिला के amarpur प्रखंड कृषि पदाधिकारी के द्वारा किए जा रहे सौतेला व्यवहार से खिन्न होकर amarpur प्रखंड के किसान सलाहकारों ने किसान सलाहकार संघ के प्रखंड अध्यक्ष राजेश कुमार शर्मा के नेतृत्व में एक ज्ञापन प्रखंड कृषि पदाधिकारी सतीश चंद्रा को देते हुए सहानुभूतिपूर्वक विचार करने की अपील की है। आवेदन में किसान सलाहकारों ने कहा है कि बिहार राज्य किसान सलाहकार संयुक्त मोर्चा पटना के द्वारा अपनी मांगों के संबंध में जो अभ्यावेदन दिया गया है, उसके समर्थन में banka जिला अंतर्गत amarpur प्रखंड के सभी किसान सलाहकार 16 अगस्त से 20 अगस्त तक काली पट्टी लगाकर कृषि विभाग के राज्यादेश के अनुरूप अपने पंचायत कृषि कार्यालय कार्य क्षेत्र में सिर्फ प्रचार प्रसार करेंगे। एआईपी कार्य तभी करेंगे जब हमारी मांगों पर गंभीरतापूर्वक विचार किया जाएगा। सलाहकारों ने बताया कि तय अवधि तक हम सभी सलाहकारों की मांग पूरी नहीं हुई तो आगामी 20 अगस्त को मजबूरन आमरण अनशन करने को मजबूर हो जाएंगे, जिसकी पूरी जवाबदेही विभाग की होगी। इस अवसर पर क्षेत्र के सभी किसान सलाहकार मौजूद थे। लॉकडाउन सुस्त पड़ते ही सड़क पर वाहनों की वृद्धि होने से भागलपुर हसडिया सड़क मार्ग पर दुर्घटनाओं का दौर शुरू हो गया है। सोमवार को Rajoun प्रखंड स्थित कटियाम सड़क मार्ग के समीप एक मारुति ने पीछे से बाइक को जोरदार टक्कर मार दी, जिसके चलते बाइक पर बैठे एक महिला और एक पुरुष बुरी तरह से जख्मी हो गए। घटना की सूचना मिलते ही Rajoun पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर दोनों घायलों को भाजपा महामंत्री उत्तम कुमार की मदद से Rajoun स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां डॉक्टर कलीम साहब ने दोनों का उपचार करने के बाद नाजुक स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए भागलपुर के मायागंज रेफर कर दिया। प्राप्त जानकारी के अनुसार भागलपुर की ओर से जगन्नाथपुर निवासी बंसीधर कुमार व महिला वृंदा देवी बाइक से घर की ओर लौट रहे थे। इस, इसी क्रम में पीछे से आ रही सफेद कलर की मारुति ने जोरदार टक्कर मार दी, जिसमें बाइक सवार दोनों जख्मी होकर सड़क किनारे गिर गए, जिसमें बाइक क्षतिग्रस्त हो गया। टक्कर मारने के बाद मारुति घटनास्थल से फरार हो गया। स्थानीय लोगों ने कुछ दूर तक मारुति का पीछा भी किया, लेकिन वे भागने में सफल रहे।